हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. मैं Achintya Hazra. आज हम बात करेंगे कि Watercolor painting को स्टार्ट करने के लिए बेसिक क्या रिक्वायरमेंट है आपके। तो एक बिगनर्स या जो भी आज वाटर कलर स्टार्ट कर रहे हैं उनके लिए क्या बेसिक रिक्वायरमेंट है, उसके लिए मैं बात करूंगा एकदम पेपर पेंसिल से लेकर के कलर के बारे में। उसके साथ साथ मैं आपको शेयर करूंगा आज के डेट में मार्केट में क्या, आ, जो प्रोडक्ट है अवेलेबल है, जो बेस्ट है, वो भी जो मेरे पास फिलहाल है, उसके बारे में आपको थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दूंगा। तो चलिए देखते हैं। चलिए अभी हम देख लेते हैं कि हमें क्या ज़रूरत है सामान। तो सबसे पहले मैं जो ये दिखाता हूँ, एक स्केच बुक है जो कि डोम्स है। आ, इस तरह से सिंपल्स आप जो भी नॉर्मल ब्रांड से आप स्केच बुक ले सकते हैं उसके अंदर स्केच करने के लिए। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम जो भी काम करेंगे आ, हमें पेंसिल से शुरू होता है हर एक काम को। तो पेंसिल ड्राइंग जितना अच्छा होगा उतना अच्छा है। तो ये तकरीबन हंड्रेड, हंड्रेड टेन जी एस एम वाला पेपर होना चाहिए। और आप ज़्यादा सोचो मत पेंसिल्स के बारे में, आप आठ लाइन का eight B, six B, ten B, six B, eight B, ten B, twelve B, ये आठ लाइन का पेंसिल्स आप यूज़ कर सकते हैं आसानी से। आपके पास इरेजर होना चाहिए, शार्पनर होना चाहिए। अभी आता हूँ कि थोड़ा सा जो बजट के ऊपर बात करता हूँ कि बहुत सारे आर्टिस्ट ये जानना चाहते हैं कि और बेस्ट क्या है मार्केट में। तो मैं उनके लिए मैं बताऊंगा कि ये कुछ स्कॉलर का इस तरह से, अ, जो कि स्केच बुक है, काफ़ी अच्छा है स्केच बुक। और ये भी वही जीएसएम बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, इसका भी जो जीएसएम, हाँ यस वन थर्टी जीएसएम है। तो यहाँ पे तो कुछ इस तरह से जो भी हम आर्टिस्ट हमें ज़रूरत पड़ता है। तो आपको अगर अच्छा बजट में लेना चाहते हैं, अच्छा, अ, लेना चाहते हैं स्कॉलर का, आप इस तरह से स्केच बुक ए फोर साइज वाला ले सकते हैं। अभी पेंसिल्स की बात करूं तो स्टडीलर में दो टाइप का पेंसिल आ जाता है आपको, आ, एक ब्लू में एक ब्लैक में। तो मेरे पास जो ब्लैक में यूज़ करता हूँ फोर बी सिक्स बी, और ब्लू में डबल ई में आता है वो वाला यूज़ करता हूँ। इसके साथ मैं बताना चाहूँगा ये क्रेटा कलर भी आप यूज़ कर सकते हैं, क्रेटा कलर। तो ये सब मटेरियल्स का जो लिंक, मैक्सिमम सामान का जो लिंक्स है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आ, आपको मिल जाएगा इसका लिंक्स, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इस तरह से जो स्टडीलर का ही है, जो कि दो तीन ब्लैक में और ब्लू में है, और क्रेटा कलर का कुछ पेंसिल्स है, वो आप यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। क्रेटा कलर, ये वाला जो क्रेटा कलर है, इसका एक बेनिफिट है, आप वाटर कलर आर्टिस्ट है तो आप इसमें जैसे स्केच करते हैं उसके बाद उसको वाटर से मर्ज भी कर सकते हैं। ओके, अभी आते हैं हम, आ, थोड़ा सा वाटर कलर पेपर के ऊपर।
ओके, वाटर कलर जब भी हम करते हैं हमें इस तरह से थंबनेल होना चाहिए। तो थंबनेल आप जब आउटडोर में काम कर रहे हो ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है उसको लेआउट बनाने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से ये जो कलर का स्केच बुक है तो ये आप रैप एंड से परचेस कर सकते हैं, या तो आप ब्रास्टो का हर एक ब्रांड में आपको मिल जाएगा। मैं किसी ब्रांड या पर्टिकुलर किसी वेबसाइट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं जस्ट कहना कहता हूँ कि ये इस साइज में आपको एक स्केच बुक होना चाहिए जो कि आप आ, आपको लेआउट के लिए वाटर कलर लैंडस्केप किया, जो भी काम किया आपका वाटर कलर में सिटीस्केप किया, जो उसका लेआउट आप इसके अंदर कर सकते हैं, छोटे से टेस्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। ओके, इसके बाद मैं पेपर में आ जाता हूँ कि ये चित्रपट पेपर है। चित्रपट पे जो है फोर फोर्टी जी एस एम है। आप जो है स्टार्ट कर रहे हो तो टू सेवेंटी जी एस एम में ले लीजिए। तो ये ए फोर ले लीजिए, या तो क्वार्टर साइज के लूज सीट भी आता है मार्केट में, वो भी आप ले सकते हैं। तो इसके भी जो भी लिंक्स है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा है तो आप मुझे आप थोड़ा व्हाट्सअप करेंगे तो मैं आपको शेयर कर दूंगा। देखो, जो आज की डेट में शुरू कर रहे हो तो ये बेस्ट पेपर है चित्रपट, इंडियन हैंडमेड है, इसको शुरू कर सकते हैं। इसके ऊपर अगर आप जाना चाहते हो, बहुत सारे जो मटेरियल्स है मैं जो यूज़ करता हूँ, मुझे जो पसंद है मैं बताता हूँ। कुछ एक आप यूज़ कर सकते हैं इसके ऊपर बाउंग एकेडमी पेपर, मैं वो भी उसका भी ये शेयर करता हूँ। आप अपना जो बिगनर्स है वो तो चित्रपट से स्टार्ट करेंगे, जो उसके बाद धीरे धीरे अपना कैटेगरी आप करना चाहते हो, आप अपना क्वालिटी आप करना चाहते हो, उसके ऊपर इसी इस तरह से आप इसके वाटर कलर जो पैड है आप ले सकते हैं। ये जो है देखो मेरा ए थ्री साइज का है, ये ट्वेंटी बाई फिफ्टीन इंच में। आ, ये जो है एकेडमी वाटर कलर पेपर है, ठीक है। इसके ऊपर एक आ जाता है, अभी रिसेंटली मैं काम किया था, बाओंग का ही है, ये आ जाता है artist Baong artist water colour paper, ठीक है। मैं हर कोई पेपर को कोल्ड प्रेस यूज करता हूँ, वो टेक्सचर के हिसाब से आप यूज करना है। कोल्ड प्रेस, रफ और हॉट प्रेस में क्या अंतर रहता है? आ, जैसे ये टेक्सचर है बहुत ज़्यादा, ये रफ है, और कोल्ड प्रेस में थोड़ा सा कम टेक्सचर होता है और हॉट प्रेस में एकदम स्मूथ होता है, ये अंतर है। बाकी पेपर में सब क्वालिटी सेम होता है, बट टेक्सचर जो उसके ऊपर ग्रेन होता है, जो ये वाला हिस्सा में जो जो ऊंचा नीचा होता है जो है, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको क्या मटेरियल्स की जरूरत है, ये पेपर हो गया, टिश्यू पेपर है। टिश्यू पेपर आप नहीं रखना चाहते तो कॉटन का कपड़ा रख सकते हैं, तो टिश्यू पेपर भी बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ एक ज़रूरत के जो सामान है, स्पॉन्ज है। स्पॉन्ज को मैं इस तरह से डब्बे में रखता हूँ ताकि अच्छी तरह रहता है। तो ये जो है स्पॉन्ज, थोड़ा सा मैं अच्छी तरह शेयर करता हूँ कि कौन सा स्पॉन्ज होता है और इसका काम भी मैं बताऊंगा। ये चाहे आप बिगनर्स लेवल में है, आप तब भी ये स्पॉन्ज लेना है।
ये कुछ इस तरह से जो इसका जो आपको दिखेगा, विस्को बीटा, इसको बीटा करके ऐसे कुछ लिखा हुआ है इसके ऊपर, बट आपको ये देख लेना है कि इस तरह से आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये जब वाटर में लग जाता है इस तरह से फूल जाता है। तो स्पॉन्ज सबके लिए चाहिए, ठीक है, चाहे बेसिक हो इंटरमीडिएट हो, सबके लिए। क्योंकि स्पॉन्ज क्या करता है कि आप मैक्सिमम जब पैलेट में आप घोलते हैं कलर को, उसको कंट्रोल करने के लिए स्पॉन्ज होता है। हमने कलर बनाया, ब्रश में कितना पानी कितना कलर जाएगा, मतलब उस पेपर में या पेंटिंग में कितना कलर और पेपर जाना है उसके ऊपर वो कंट्रोल करने के लिए, मतलब थोड़ा मैं टच कर दिया, थोड़ा उसमें से निकल गया, तो कंट्रोल करने के लिए स्पॉन्ज चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया स्पॉन्ज। ओके, टिश्यू पेपर भी काम आता है, बस बिल्कुल स्पॉन्ज नहीं तो टिश्यू पेपर से भी वो काम कर सकते हैं। Tissue paper water colour medium में इरेजर की तरह काम करता है। वाटर कलर मीडियम क्या, एक्सीडेंट होता रहता है, तो वहाँ पे ये टिश्यू पेपर आप तुरंत अगर लगाएंगे कहीं पर एक्सीडेंट होने पे वो वहाँ पे आप बच सकते हैं। जो मास्किंग टेप कब यूज़ करना है, जब लूज या पैड में आप चारों तरफ से उसको वाटर कलर मीडियम में काम करने के लिए क्या होता है, वाटर कलर क्या होता है कि पेपर को काफ़ी फोल्ड करता है, तो जिसके कारण आप इस तरह से टेप यूज़ करके उसको चारों तरफ से टेपिंग करेंगे। मैं दिखाता हूँ, जैसे कि मैं ये लूज यूज़ कर रहा हूँ, इसको चारों तरफ से मैं टेपिंग कर दिया, तो वाटर के साथ ये फूलता है बहुत ज़्यादा पेपर। जितना अच्छा टेपिंग होगा उतना अच्छा आपके पेपर काम करेगा। अभी कुछ मैं कलर ब्रांड के बारे में बताता हूँ। जैसे कि आप बिगनर्स लेवल पे है, एकदम स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप Camel water colour artist, Camel artist water colour से आप शुरू कर सकते हैं। कैमल आर्टिस्ट वाटर कलर में आप 12 वाला ट्यूब जो है उसको लेकर के आप शुरू कर सकते हैं। अदरवाइज 20 एम एल में जो सिंगल पीस आता है वो भी आप ले सकते हैं। तो मैं आपको थोड़ा सा शेयर करता हूँ कि कलर कौन-कौन सा आप लूज में ले सकते हैं और लेने से जो हम यूज़ करते हैं उसमें से कुछ नाम आपको बता देते ताकि क्या होगा। ओके, कुछ यहाँ पे लिस्ट अप है जो कि हम वर्कशॉप में ये चीज ये शेयर करते रहते हैं। ओके, तो यहाँ पे जो वाटर कलर जो ट्यूब जो हम लेते हैं आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। कैमल, कैमल के बाद आप मिजेलो ले सकते हैं, डैनियल स्मिथ ले सकते हैं, बहुत सारे ब्रांड कलर ब्रांड है जैसे ब्रास्टो है, कोई है, वो सब ले सकते हैं। तो स्टार्टिंग जो स्टार्ट कर रहे हो वो कैमल उसके लिए इनफ है, ठीक है। तो कैमल में देखो कुछ जो कलर यहाँ पे आ, जो है आ, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कुछ कलर, जैसे कि यहाँ पे lemon yellow, gamboge yellow, Indian yellow, yellow ochre, yellow orange, orange, red orange, scarlet lake, crimson red, burnt sienna, raw sienna, burnt umber, cobalt blue, ultramarine blue, permanent violet, sap green, bright opera, turquoise blue, तो ये सब जो कलर है ये सब आप सिंगल में भी आप परचेस कर सकते हैं। तो इसके बाद भी कुछ कुछ कलर और जैसे डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड में है, जैसे रेड ब्राउन हो गया, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और कुछ कलर ऐसा कुछ एक दो जैसे टेक्सचर के लिए कोबाल्ट ब्लैक यूज़ कर सकते हैं। ये कुछ कलर जो है बता दिया। उसके बाद क्या आता है कि वाटर कलर पैलेट, पैलेट आपके ऐसा होना चाहिए कि उसमें बहुत सारे इस तरह से खाने हो और जो फ्लैट ब्रश और पतले ब्रश सारे उसके अंदर मतलब अच्छी तरह अंदर जाए और उसको आप निकाल के घोल पाए, ऐसा कुछ पैलेट दे सकते हैं। ये ब्रस्टो का अच्छा पैलेट है, इसके प्राइस के हिसाब से काफ़ी खूबसूरत है। और इसके बाद मिजुलो का भी बहुत सारे जो पैलेट मुझे अच्छा लगता है, तो वो आपके हिसाब से आप पैलेट दे सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, इस तरह से पैलेट का लिंक्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। और इसमें कलर कैसे सजाना, एक तरफ आप वार्म कलर रखना, एक तरफ कूल कलर को रखना है, इस तरह से सजाना है। अभी आते कुछ ब्रशेस के बारे में बात करते। यहाँ पे बहुत सारे सामान है, मैं सारे आ, मैं बता दूंगा आपको, शेयर करूंगा। जो बिगनर्स है, जो स्टार्ट कर रहे हो, आपको इस तरह से एक दो फ्लैट ब्रश की ज़रूरत पड़ेगा। तो आप मार्केट से सिंथेटिक मिल गया तो ठीक है, नेचुरल मिल गया तो ठीक है, एक दो साइज का जो है हाफ इंच तक आपको फ्लैट ब्रश की ज़रूरत पड़ेगा। आप मार्केट में इस तरह से, मैं नीचे वाला क्यों शेयर नहीं कर रहा हूँ, नीचे वाला काफ़ी काफ़ी कॉस्टली है और मैं वो भी बताऊंगा कि कहाँ से कैसे मिलेगा। मैं बेसिक जो बिगनर्स उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ। स्टार्टिंग में इस तरह से फ्लैट ब्रश सिंथेटिक आप परचेस कर सकते हैं, आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। दो चार क्या इस तरह से फ्लैट ब्रश होना चाहिए आपके पास। उसके बाद इस तरह से मार्केट में देखेंगे कुछ राउंड ब्रश आपको मिल सकता है, कुछ सिंथेटिक में ऐसा लगेगा ये एकदम मतलब नेचुरल हेयर जैसा बना के रखा आजकल मार्केट में बहुत सारे, तो भी आप ले सकते हैं। एक ब्रश का जो है सेट आता है ब्रश का, वो भी आप ले सकते हैं। चार का एक सेट आता है, वो भी काफ़ी अच्छा होता है। जो आ, जो बिगिनर्स है उनके लिए भी, देन अच्छे आर्टिस्ट के लिए भी वो काम आ जाता है। आज के मार्केट में क्या है कि कुछ कैलीग्राफी ब्रश का <clears throat> काफ़ी ज़्यादा ये चल रहा है। <clears throat> कैलीग्राफी जो ब्रश है ये काफ़ी चल रहा है आज के मार्केट में। ये आप देख सकते हैं कि ये जो है ब्रशेस जो कैलीग्राफी मैं यूज़ करता हूँ काफ़ी अच्छा ब्रश है। इसमें क्या बेनिफिट क्या है कि ये क्विकली फ्लैट भी हो जाता है और क्विकली पॉइंट भी बन जाता है, मतलब दोनों काम एक साथ होता है और मॉप कभी मॉप ब्रश का भी काम हो जाता है। तो उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ कि ब्रशेस क्या क्या ब्रश होता है। मॉप ब्रश होता है, राउंड ब्रश होता है, कैलीग्राफी ब्रश होता है, फ्लैट ब्रश होता है, रिगर ब्रश होता है, इस तरह से कुछ कुछ ब्रशेस होता है। तो अभी यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो ये जो कैलीग्राफी ब्रश है ये है प्रफुल्ल साबुन सर का सिग्नेचर ब्रश है। तो ये काफ़ी दिन हो गया, काफ़ी अच्छा चल रहा है, लगभग साल भर के ऊपर हो गया, काफ़ी अच्छा चल रहा है। अभी भी सर के पास अवेलेबल है, तो आप वहाँ से भी कलेक्ट कर सकते हैं। इस तरह से सेट मिलता है।
या आप सिंगल भी कहीं पर भी मार्केट से आप परचेस कर सकते हैं। कैलीग्राफी ब्रश काफ़ी अच्छा काम करता है। ये मैं देखो अभी मैं बता रहा हूँ कि जैसे ये कुछ कॉस्टली ब्रश है, जैसे दा विंची का कसनियो करके है, ये है मेरे छः नंबर है, तो मैं रिकमेंड करूँगा चार नंबर एनफ है आपके लिए। ये देखो एक सिल्वर का है, सिल्वर का सिक्सटीन नंबर है, नेचुरल हेयर है, काफ़ी कॉस्ट जाता है इसका, चार चार पाँच पाँच हज़ार करके एक एक ब्रश में जाता है। ये एक था काफ़ी पहले का था, आर्ट सीक्रेट करके, ये फ्लैट ब्रश दोबारा मुझे मिला नहीं, कभी मिलेगा तो मैं भी इसे परचेज करने की कोशिश करूँगा। इसमें जो लिखा हुआ आप देख लीजिए, आर्ट सीक्रेट लिखा है two five six seven squirrel hair mix. ये मैंने जापान से मंगाया था उस समय, इट्सी डॉट कॉम से मंगाया था। एक ब्रश है मेरे पास दा विंची का कशनियों का ट्वेंटी नंबर फ्लैट ब्रश है। आ, ये ब्रश अच्छा है, हेयर भी अच्छा है, इसमें सिंथेटिक है, बट एक प्रॉब्लम मुझे आता है, काफ़ी ये मोटा किया यहाँ पे और काफ़ी भारी भी किया, तो वो मुझे पसंद नहीं आया, इसलिए कम यूज़ करता हूँ। ये ये जैसे सिंथेटिक कुछ है आपको, जैसे आ, ये ई बी एस का है ब्रश, जो चंडीगढ़ से है उसके पास ये मिल जाएगा। तो ये काफ़ी ठीक ठाक बनाया इन्होंने, जो सिंथेटिक ब्रश जो फ्लैट ब्रश के लिए काम आएगा, तो काफ़ी अच्छा है, जो बिगनर्स है उनके लिए ठीक है ये। आ, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। ये एक ब्रश है जो कि सुपरविजन का है, आ, ये आपको रैप एंड अप में मिल जाएगा इस तरह से तीन का जो सेट है। आ, ये भी काफ़ी अच्छा ब्रश है, जो तीनों का सेट है, काफ़ी अच्छा ब्रश है। ये भी आ, कुछ मिक्स है, नेचुरल हेयर हेयर है, कुछ उधर का मतलब चाइनीज़ है, कुछ ऐसे ताइवान है, कुछ इस तरह से है। तो ये भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है आज के रेट में, तो मज़ा आ रहा है। ये रिगर ब्रश है, आप रिगर ब्रश भी ले सकते हैं जीरो। इसका जो आप कभी मत पूछो कि नंबर, आपको थोड़ा सा सम, समझना पड़ेगा उसको देखते हुए, या यहाँ पे नंबर दिया होता है, उसके नाप दिया होता है, आप पतले से पतले लो, उसके बाद एक दो नंबर और ले लो, क्योंकि ये कई बार जीरो टू होता है, जीरो वन होता है, different different company different different size बना के रखा, तो उसमें आप उलझन में रह जाएंगे। व्हाइट कलर जरूरत पड़ता है, चाइनीज़ वाइट यूज़ करता हूँ। ये देखो कैमल का, आज ही मैंने फिर दोबारा लेके आया, पहले वाला ख़त्म हो चुका था। ये इसको कहते हैं पैचुलर। तो स्टार्टिंग में आपके पास पैचुलर नहीं है तो पुराना एटीएम को कार्ड को बीच में से काटो तो वो तीखा हो जाएगा, तो उससे आप स्क्रैच कर सकते हो। वाटर कलर मीडियम में स्क्रैचिंग भी एक पार्ट है कि आप स्क्रैच करके कुछ इल्यूजन क्रिएट कर सकते हैं। तो ये कुछ इस तरह से जो मटेरियल्स है। इसके बाद अगर आप इंडोर में काम कर रहे हो तो इस तरह से हेयर ड्राई रखिए, ताकि आप क्विक, कई बार क्विक ड्राई करना है तो वो ड्राई हो जाएगा। और उसके साथ साथ मैं बताऊंगा इस तरह से जो पाउच है, पाउच ये ब्रस्टो का पाउच पाउच है पाउच है, काफ़ी अच्छा है। आप इस तरह से पाउच रख सकते हैं, इस तरह से रख सकते हैं, क्योंकि वो ब्रशेस ऐसा काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, नरम होते हैं। इसके अंदर भी रखेंगे तो वो अच्छा सेफ़ रहेगा, वो ज़रूरी है। बहुत बेसिक बात है, बट मैं सारे कवर कर रहा हूँ। मेरे पास बहुत ही अच्छा एक जो वाटर कलर स्प्रे बोतल है, मेरे एक आर्टिस्ट फ्रेंड ने ये गिफ्ट किया, काफ़ी प्यारा सा है और काफ़ी मिस्ट है, तो आप इसे परचेस कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज के डेट में <laughs> ये लोग कोविड ने हमें बहुत सारे जो स्प्रे बोतल दिया है, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं। तो एक मास्किंग फ्लूइड है जो कि मैं सेनेलियर का यूज़ करता हूँ। कहीं कहीं बार ऐसे ऐसे सिचुएशन आता है वहाँ पे वो यूज़ होता है, तो मास्किंग फ्लूइड आप चाहे तो परचेस कर सकते हो। तो बेसिक जो वाटर कलर जो स्टार्ट कर रहे हो, बेसिक जो एक स्टूडेंट स्टार्ट कर रहे हो, उनके लिए जो रिक्वायरमेंट का कुछ सामान है वो मैं फिर से अलग कर देता हूँ, आपको समझ में आएगा। यहाँ पे और एक आइटम रह गया था, जो ये पेंटल का मैं वन थाउजेंड ग्राफिक गियर करके जो वन थाउजेंड पेंटल का ये पेन यूज़ कर सकता हूँ। ये पेन थोड़ा वेट है और इसके अंदर ये वेट होने की वजह से पेंसिल के हिसाब से ये अच्छा लगता है। इसके अंदर लीड आता है। लीड भी क्या होता है कि आप पीछे से सारे मैं बताता हूँ, क्योंकि कई बार खरीद लेते आपको मालूम नहीं रहता है, एक एक लीड डालते रहते हैं। ये देखो पीछे से आप बहुत सारे लीड आठ दस एक साथ डाल सकते हो। शुरू शुरू में मुझे मालूम नहीं था इसके बारे में, तो मैं एक एक डालता था आगे आगे से। <coughs> सॉरी, इस तरह से आप दस बारह लीड डाल दो, आठ दस डाल दो, फिर एक एक अपना आप इसमें आता रहेगा, काम होता रहेगा। और इसके अंदर जो मैं लीड डालता हूँ वो भी पेंटल का है, A I A I N Pentel N बोल के लिखा होता है। और ये जीरो पॉइंट फाइव है मेरा जो पेन है, आ, उसका जो एम एम है। और जो पेंसिल है वो थ्री बी यूज़ कर रहा हूँ फिलहाल, फोर बी या थ्री बी यूज़ करता हूँ ताकि वो नरम हो। और ये इसलिए यूज़ कर सकता हूँ करता हूँ कि वाटर कलर मीडियम में क्या होता है कि बहुत पतले से लाइन की ज़रूरत पड़ता है, तो ये यूज़ करने से क्या वो पतले लाइन होगा और ज़्यादा मतलब डर्टी नहीं होगा, थोड़ा सा कम पेंसिल्स की ये गिरेगा तो अच्छा रहेगा। तो फिर अभी मैं क्या करता हूँ, ये सब सामान को हटा के आपको बिगनर्स को क्या ज़रूरत है उसके बारे में ब्रशेस वो मैं थोड़ा अलग करके बताता हूँ। ये सब बंद कर दिया। कुछ इस तरह से बिगनर्स को ज़रूरत है ब्रशेस, पेंसिल, पेंसिल भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। कैमल का कलर चाहिए, चित्रपट पेपर, स्पॉन्ज जरूरी है आपके लिए, पैलेट आपके बजट के हिसाब से लेना है, स्प्रे बॉटल आपके बजट के हिसाब से लेना है। एकदम बिगनर्स को मास्किंग फ्लूइड की जरूरत नहीं है।
मास्किंग टेप सबको ज़रूरत है, टिश्यू सबको ज़रूरत है, स्पॉन्ज सबको ज़रूरत है। अच्छा, कलर में ये व्हाइट कलर भी रखना है, कई बार हम हाईलाइट क्रिएट करने के लिए ये ज़रूरत पड़ता है। और जो लूज मैंने जो कलर के लूज जो कलर आप परचेस करना चाहते हो, फिर से मैं एक बार नाम बताता हूँ, उस समय जल्दी जल्दी बताता। जैसे कि फ्रेंच अल्ट्रामरीन आप ले सकते हैं, मैं बिगनर्स के लिए बोल रहा हूँ, फ्रेंच कैमल में मिल जाएगा, फ्रेंच अल्ट्रामरीन ले सकते हैं, कोबाल्ट ब्लू ले सकते हैं, टारकोइस आपको बन जाएगा विरिडियन ह्यू और प्रूशियन ब्लू, ये दोनों कलर लेने से। तो विरिडियन कलर एक ले लिया, प्रूशियन ब्लू ले लिया, सैप ग्रीन ले लिया, लेमन येलो ले लिया, परमानेंट येलो ले लिया, येलो ऑकर ले लिया, ऑरेंज ले लिया, स्कारलेट ले लिया, क्रिम्सन ले लिया, एलिजरिन क्रिम्सन आता है तो वो भी ले लीजिए। यहाँ पे हो गया विरिडियन, ओके। यहाँ पे एक पेंस ग्रे जो है कलर वो भी लेना है, बट उसको बहुत कम यूज करना है, ठीक है। और बंट अंबर भी लेना है, बंसियाना बंट अंबर, ये सब जो कलर बेसिक कलर सारे आपके पास होना चाहिए कैमल का, ठीक है। तो मैं कुछ पेपर के बारे में बात कर रहा था, जैसे कि चित्रपट हो गया बिगनर्स के लिए, उसके बाद आप यूज कर सकते हैं। आप देख लीजिए हंड्रेड परसेंट कॉटन होना चाहिए और आ, आपकी जो जीएसएम है टू सेवेंटी मिनिमम होना चाहिए, जीएसएम उसके ऊपर होना चाहिए। और उसके बाद आ, अभी जो और अच्छे पेपर है, जैसे कि मैं आज की डेट में लाना यूज़ करता हूँ, तो आप लाना भी यूज़ कर सकते हैं, तो लाना काफ़ी अच्छा पेपर है, उसका मैं कोल्ड प्रेस यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे जो आपको आपके लिए जो बिगनर्स के लिए मैं चित्रपट रिकमेंड करूंगा। उसके बाद जो भी हैंडमेड आपको मिलता है, कार्टिस पेपर मिलता है, जो भी है आप उस पर करना है। तो स्टार्ट करो तो आपको बहुत सारे वाटर कलर करने के लिए आपको बहुत सारे पेपर की ज़रूरत है। आप इस तरह से जो भी बजट के हिसाब से मिलता है आप लेके उसको स्टडी कीजिए और कंटिन्यू कीजिए। इसी तरह कलर में भी जैसे मिजुलो हो गया, मिजुलो के बाद डैनियल स्मिथ का भी कुछ कलर है तो आप परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप स्टार्ट करना है और स्टार्ट करने के बाद जैसे जैसे आप class में आप कंटिन्यू करेंगे और आपको अपडेट मिलता जाएगा। तो thank you so much. मुझे लगता है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए कि आ, क्या मैं यूज़ कर सकता हूँ करता हूँ और क्या आपको अब स्टार्ट करने के लिए क्या ज़रूरत है। फिर भी आपको कोई डाउट लगता है तो आप ज़रूर मुझे व्हाट्सअप करें और इस वीडियोस को पहले पूरा देख लीजिए ताकि मुझे नहीं लगता आपको कुछ डाउट्स रहेगा। तो thank you so much and tata bye bye.